नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Trending Economics में। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कर अंतरण क्या होता है। कर का मतलब टैक्स और अंतरण का मतलब डेवोल्यूशन। अंतरण का मतलब आप समझिए, जैसे कोई भी चीज़ हमने कलेक्ट की और हमने आपस में बांट लिया, कोई चीज़ मैंने आपको दे दिया बांट करके जितना आपका हिस्सा है, यही अंतरण हुआ, आपको मैंने दे दिया, ठीक है। तो कर अंतरण का मतलब यही हुआ। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है भारत के परिप्रेक्ष्य में, इसे आपको ध्यान देना चाहिए। देखिए, जब कर के माध्यम से प्राप्त आय, अब जो कर के माध्यम से प्राप्त आय होती है उसको क्या बोलते हैं, टैक्स रेवेन्यू बोलते हैं। जब कर के माध्यम से प्राप्त आय यानी टैक्स रेवेन्यू को केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच में बांटा जाता है तो इस तरीके को ही कर अंतरण यानी Tax Devolution कहते हैं। तो भारत में क्या हुआ कि बहुत सारे जो टैक्स कलेक्शन है वो इकट्ठा किया गया और केंद्र सरकार साथ ही साथ विभिन्न जो राज्य हैं भारत में उनके बीच में बांट दिया गया, अंतरित कर दिया गया, अलॉट कर दिया गया। तो इसी को बोलते हैं कर अंतरण। अर्थात ये एक संवैधानिक तंत्र होता है। तो ये कैसा सिस्टम है? कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम होता है जिसके द्वारा कर आय यानी टैक्स रेवेन्यू का आवंटन संघ और राज्यों के बीच में किया जाता है। मतलब जो हमारा देश का जो संविधान है उसमें ये उल्लिखित है। अब हम समझते हैं कहाँ उल्लिखित है और इसमें क्या कहा गया है। देखिए, भारत के संविधान का अनुच्छेद है 280। अब याद करिए फाइनेंस कमीशन को, इसी में उसका जिक्र है, ठीक है। दो सौ अस्सी तीन ए में कहा गया है, इस आर्टिकल में यह कहा गया है कि वित्त आयोग यानी फाइनेंस कमीशन की जिम्मेदारी है कि ये संघ और राज्यों के बीच करों की शुद्ध आय के विभाजन के संबंध में सिफारिशें करे। तो ये जो फाइनेंस कमीशन है, इसको ये इसके पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो भैया सिफारिश करे राष्ट्रपति से कि जितना भी हमारा टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट हुआ है वो केंद्र सरकार और राज्यों के बीच में बांटा जाए, जो शुद्ध आय है, करों की जो शुद्ध आय है उसका विभाजन कर दिया जाए अच्छी तरीके से, कोई भी गलत काम उसमें ना हो। तो ये है कर अंतरण यानी Tax Devolution, और इसका प्रावधान हमारे भारतीय संविधान में अनुच्छेद दो सौ अस्सी तीन ए में किया गया है।